वैसे तो Covid 19 पूरी दुनिया में अपनी तबाही का मंजर दिखा चुका है, लेकिन भारत ने Covid 19 के खिलाफ अपनी जंग में बहुत से महत्वपूर्ण मील के पत्थर को पार कर लिया है। करीब तीन महीनों के बाद पहली बार जब 20 अक्टूबर को पिछले 24 घंटों में नए पुष्ट मामलों की संख्या पचास हज़ार से कम यानी छियालीस हज़ार सात सौ नब्बे हुई है। ऐसा 28 जुलाई को हुआ था जब एक दिन में कुल मामलों की संख्या सैंतालीस हज़ार सात सौ तीन थे। प्रतिदिन बड़ी संख्या में कोविड रोगियों के ठीक होने से और मृत्यु दर में भी लगातार गिरावट आने से भारत का सक्रिय मामलों में गिरावट दर्ज करने का रुख जारी है। वहीं सक्रिय मामलों की संख्या में 20 प्रतिशत से ज़्यादा की गिरावट दर्ज की गई। आज की डेट में देश में कुल सक्रिय मामलों की संख्या सात दशमलव पाँच लाख से कम यानी सात लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ अड़तीस है, जो कुल मामलों का नौ दशमलव आठ पाँच फीसदी है। केंद्र की समन्वित और देश भर में तेजी से जाँच कराने, तुरंत और प्रभावी निगरानी और ट्रैकिंग, तत्काल अस्पताल में भर्ती कराने और केंद्र सरकार द्वारा जारी स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल की रणनीति और उस पर राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों द्वारा की गई तत्काल और प्रभावी कार्रवाई के कारण ही यह सब कुछ संभव हो पाया है। यह सफलता देश के सभी हिस्सों के डॉक्टरों, पराचिकित्सकों, अग्रिम पंक्ति में कार्यकर्ताओं और अन्य सभी Covid 19 योद्धाओं द्वारा की गई निस्वार्थ सेवा और प्रतिबद्धता के चलते मिली है। सक्रिय मामलों में गिरावट के अलावा ठीक होने वाले रोगियों की संख्या में जबरदस्त बढ़ोतरी हुई है। ठीक होने वाले रोगियों की संख्या सड़सठ लाख को पार कर गई, जो कि सड़सठ लाख तैंतीस हजार तीन सौ अट्ठाईस है। सक्रिय मामलों और ठीक होने वाले मामलों के बीच भी अंतर लगातार बढ़ रहा है और यह बढ़कर आज की डेट में तकरीबन उनसठ लाख चौरासी हजार सात सौ नब्बे हो गया है। पिछले 24 घंटों में उनहत्तर हजार सात सौ बीस रोगियों को ठीक होने यानी रिकवर के बाद अस्पताल से छुट्टी दी जा चुकी है। अब राष्ट्रीय रिकवरी दर बढ़कर अट्ठासी दशमलव छह तीन प्रतिशत हो गई है। ठीक हुए नए रोगियों में से अठहत्तर फीसदी मामले 10 राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों के हैं। महाराष्ट्र इसमें सबसे आगे है। प्रतिदिन पंद्रह हजार से ज़्यादा रोगी ठीक हो रहे हैं। इसके बाद कर्नाटक का स्थान है, जहां प्रतिदिन आठ हजार से ज़्यादा रोगी ठीक हो रहे हैं।
पचहत्तर फ़ीसदी नए पुष्ट मामले 10 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से हैं। महाराष्ट्र, कर्नाटक और केरल में 5000 से ज़्यादा नए पुष्ट मामले सामने आए हैं। पिछले 24 घंटों में पाँच सौ सत्तासी मामलों में रोगियों की मौत हुई है। इनमें से करीब इक्यासी फ़ीसदी इन 10 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से हैं। लगातार दूसरे दिन मौत के मामले भी 600 से नीचे रहे। महाराष्ट्र में एक दिन में सबसे ज़्यादा 125 मौतें हुई हैं। दुनिया भर में भारत वह अकेला देश है जहां सबसे ज़्यादा रोगी ठीक हुए हैं और जहां सबसे कम मौत भी हुई है। आज यह आंकड़ा एक दशमलव पाँच दो प्रतिशत है। यही कारण है कि सक्रिय मामलों की संख्या में लगातार गिरावट आ रही है।